Get, get, get low when the whistle go.
Hello दोस्तों, आज हम एफएम जनरेशन के बारे में पढ़ेंगे, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन के पीढ़ियों के बारे में पढ़ेंगे। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन की दो पीढ़ियाँ हैं, एक डायरेक्ट मेथड, एक दूसरा इनडायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड को पैरामीटर वेरिएशन मेथड भी कहते हैं और इनडायरेक्ट को आर्मस्ट्रॉन्ग मेथड कहते हैं। आज हम इस वीडियो में डायरेक्ट मेथड के बारे में देखेंगे, अगले वीडियो में आने वाले में इनडायरेक्ट मेथड के बारे में देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डायरेक्ट मेथड, इस मेथड को डायरेक्ट मेथड कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि हम डायरेक्टली एक वाइड बैंड एफएम वेव उत्पन्न करते हैं। हम डायरेक्ट बिना किसी का यूज किए हम डायरेक्ट उत्पन्न कर देते हैं एफएम वेव, ठीक है। आगे देखते हैं, इस मेथड में वाइड बैंड को जनरेट करने के लिए वोल्टेज कंट्रोल आइसोलेटर, जिसे वीसीओ कहते हैं, उसका उपयोग किया जाता है। वीसीओ एक आउटपुट सिग्नल का प्रोड्यूस करता है। वीसीओ क्या करता है, एक आउटपुट सिग्नल प्रोड्यूस करता है जिसकी फ्रीक्वेंसी इनपुट सिग्नल, जिसकी फ्रीक्वेंसी इनपुट सिग्नल वोल्टेज के समानुपाती होती है, और यह एफएम वेव की डेफिनेशन के समान है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, FM sorry wide band FM wave, wide band frequency modulation wave की जनरेशन का ब्लॉक डायग्राम निम्नलिखित है। इधर हम मॉड्यूलेटिंग सिग्नल या कहेंगे मैसेज सिग्नल देंगे और एक वीसीओ लगा रहेगा वोल्टेज कंट्रोलर आइसोलेटर, उसके मदद से हमें वाइड बैंड एफएम वेव मिल जाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं और आगे, यह modulating signal M of T को वोल्टेज कंट्रोलर आइसोलेटर वीसीओ के इनपुट के रूप में अप्लाई किया जाता है। मॉड्यूलेटिंग सिग्नल को वोल्टेज वीसीओ या कह सकते हैं वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस के इनपुट पर लगाया जाता है, ठीक है। वीसीओ एक आउटपुट का प्रोड्यूस करता है जो वाइड बैंड एफएम के अलावा और कुछ नहीं है। एफ आई वाइड बैंड की तत्कालीन फ्रीक्वेंसी है और समानुपाती M of T modulating signal. अब हम एफ आई बराबर समानुपाती और यहाँ आ जाएगा F C carrier of frequency plus K F, इसका अनुपात आ जाएगा कांस्टेंट के एफ है और M of T modulation F I बराबर F C plus K F M of T. ठीक है, ये हमारा समीकरण हो जाएगा। Where F I is the instantaneous तत्कालीन frequency of wide band frequency modulation के। ठीक है।